वालंटाइन डे के कुछ दिन पहले अमिशा पाटेल का दिल तूट गया बबर है कि बॉइफ्रेंड कान अप पुरी से अमिशा का प्रेक अप हो गया है रीसन बताया जा रहा है कि अमिशा बॉलिवड में फिर से अपना करियर रिवाइब करना चाहती है मगर कान अब शादी करना चाहते हैं आखिर कब तक वेट करते सो दोनोंने अलग होना ही बैतर समझा करियर के लिए प्यार को कुरवान करने का ये पहला किस्सा नहीं है पिछले साल प्रिती जिन्टा और नेस वारिया का प्रेक अप भी से लिए हुआ क्योंकि प्रिती बॉलिवड में नई पारी खेलना जाती थी जिसके लिए नेस तयार नहीं हुए कंगना रना उतुरा ध्यान सुमन का प्यार जिस तेजी से परवान चड़ा उसी ही रवतार से नीचे भी आ गया राज दमिस्ट्री कंटिन्यूज के बाद दोनों अलग हो गए अगें दिसेम रीजन करियर खबर आई कि दोनों लवबर्ड्स ने इस उम्र में प्यार करने की बजाए करियर बनाना बहतर समझा अर्मन बावेजा और प्रियंका चोप्रा के ब्रेक अप का रीजन भी करियर ही रहा आखिर प्रियंका कैसे एक फ्लॉप अक्टर के साथ लव स्टोरी बनाती जबकि वो लगातार सक्सस की तरव बढ़ रही है इसी करियर ने कट्रीना कैफ और सलमान खान के पीच भी डिस्टन्स कर दी है कैट का फोकस इस वक्त अपनी फिल्मों पर है अब फिल्मों से वक्त बचे तो प्यार करने का सोचे और इस बॉलिवड बेब्स प्यार अंधा नहीं होता बलकि प्यार आँखें खोल कर किया जाता है